नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? तो दोस्तों आशा करती हूँ सब लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत प्यार से हैं और फेस्टिवल का मौसम है तो तैयारी में लगे हुए हैं। तो ये मैंने लिया है एक गौ माता, कामधेनु गाय या गौ माता जो भी बोलेंगे, इनके साथ छोटी सी बछड़ी भी है। और ये देखिए इनकी बनावट कितनी बढ़िया है ये। और ये मैंने लिया है मेरे वाशु के लिए, क्योंकि मेरे वाशु के पास आ, मेरे पास एक छोटा सा गाय माता है जो मेरे गोपाल के साथ मैंने लिया था और वाशु के साथ कोई भी गाय माता नहीं थे, तो अब मैंने इनके लिए ये लिया है। तो इनकी बनावट मुझे बहुत ही पसंद आया, बहुत ही प्यारा लगा। ये ये दोस्तों मैंने लोकल शॉप से लिया है और मुझे टू थाउजेंड का पड़ा है ये, काफ़ी वजन भी है इसमें। तो दोस्तों इनकी स्थापना मैं करूँगी Govasta Dwadashi के दिन, यानी कि धनतेरस का एक दिन पहले द्वादश द्वादशी के दिन, जिस दिन Govasta Dwadashi मनाया जाएगा उस दिन मैं इनकी स्थापना करूँगी। तो दोस्तों अगर आप लोग भी चाहते हैं गौ माता को घर लाना, कामधेनु गाय को घर लाना, तो आप भी जो है इनको इस दिन स्थापना कर सकते हैं, क्योंकि मेरे विचार से इससे अच्छा दिन हमें अब अभी मिल नहीं सकता। ये सबसे हमारे जो दिवाली का जो सबसे पहला दिन माना जाता है वो है द्वादशी के दिन, जिस दिन हम गौ माता का, कामधेनु गाय का पूजा करते हैं। इस दिन गाय और उनके बछड़े दोनों की बहुत ही पूजा होता है। हिंदू शास्त्र के अनुसार जो गाय माता होती है ये हमारा मातृतुल्य होते हैं, इनको हम मातृ रूप में पूजा करते हैं। इनकी पूरे शरीर में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास है और इनके इनके सारे स्वयं गव्य में भी लक्ष्मी जी की वास है। विष्णु, ब्रह्मा, महेश, सारे मुनि ऋषि, हर सारी नदियाँ, हर हर कोई पुण्यात्मा इन गायों के अंदर वास है। तो इसीलिए हम हिंदू शास्त्र में इनको बहुत ही महत्व देते हैं। सुबह सुबह अगर हमें गौ माता का दर्शन होता है, साथ में उनके प्यारे से बछड़े के साथ दर्शन होता है, तो वो दिन हमारे लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। दोस्तों मेरा बहुत दिन से मन था कि मैं एक प्यारा सा गौ माता मैं अपना वाशु के लिए लेके आऊँ, कामधेनु गाय का प्रतिष्ठा करूँ, लेकिन मुझे वो वो नहीं मिल पा रही थी जो मैं ढूंढ रही थी। और बहुत दिन बाद जब मैं लोकल मार्केट में एक बार आ गई तो मुझे ये गौ माता दिखी और ये मुझे इतना पसंद आया, बहुत ही पसंद आया दोस्तों, बहुत ही सुंदर है। अगर आप देखोगे तो ये पीतल का है, पूरा पीतल का है। यहाँ गणपति जी बने हुए हैं और ये साइड में लक्ष्मी जी बने हुए हैं। वैसे तो तैंतीस कोटि देव देवता का वास होता है, बट यहाँ पे जो है बनवाई में लक्ष्मी जी और गणेश जी बनवाई है। और ये देखिए इनकी मुखरा और नाक नक्शे बहुत ही सुंदर है, बहुत ही मुझे पसंद आया।
तो द्वादश एकादशी द्वादशी के दिन जो Govasta Dwadashi है वो धनतेरस के एक दिन पहले आती है। उस दिन हम इनका प्रतिष्ठा करेंगे। कैसे प्रतिष्ठा करेंगे? इनका जो है हम स्नान करवाएंगे। दोस्तों एक बात याद रखिए, जिस दिन Govasta Dwadashi आप मनाएंगे उस दिन गेहूं, चावल या तो फिर दूध की, गाय के दूध की सेवन नहीं किया जाता है, ना चढ़ाया जाता है। कोई भी गेहूं, चावल, चावल या गाय का दूध नहीं चढ़ाया जाता है इस दिन पूजा में। तो ये जो है इन इनको हम पहले इनका स्नान करेंगे, श्रृंगार करेंगे, चंदन से तिलक करेंगे, इनको वस्त्र ओढ़ाएंगे और इनके अगर छोटी सी है तो अगर छोटे फूल मुझे मिल जाएगा तो फूलों के माला चंपा इनको अर्पण करेंगे। और अगर नहीं पॉसिबल होगा तो मैं खुद इनके लिए कुछ माला बनाऊंगी जो कि परमानेंटली इनके गले में रहे, इस तरह से जैसे मैंने अपनी लड्डू गोपाल जी के लिए इनके लिए बनाया है, तो उस तरह का कुछ माला बनाऊंगी। तो माला इनको धारण करवाएंगे, पूर्ण श्रृंगार करके इनको हम स्थापित करेंगे। तो दोस्तों अभी एक अभी आते हैं एक दूसरे यही टॉपिक में, ये कि Govasta Dwadashi जो होते हैं, हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं, दिवाली शुरू होता है धनतेरस के दिन से। ऐसा नहीं है दोस्तों, धनतेरस दिवाली का जो होते हैं ये छः दिन की प्रोग्राम होते हैं, ना ही कि पाँच दिन की। जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग आजकल मानते हैं कि पाँच दिन की प्रोग्राम होते हैं और फेस्टिवल्स होते हैं जिसमें खाना पीना, कपड़े, शॉपिंग, यही है फेस्टिवल। बट ये ये तो है फेस्टिवल, ठीक है, लेकिन इनके पीछे एक बड़े कथाएं हैं जो कथा बहुत लोगों को पता है, सभी लोगों को लगभग पता है और धीरे-धीरे बहुत लोग भूल भी रहे हैं। तो दोस्तों ये जो दिवाली का पर्व है ये शुरू हुआ था जो समुद्र मंथन हुए थे उस टाइम से ये कथाएं चालू होता है। और समुद्र मंथन में बहुत सारे तेरह रत्न और बहुत सारे चीज़ें समुद्र मंथन में बाहर आई थी, जिसमें से बहुत सारी चीज़ें भगवान को गए, बहुत सारी चीज़ें दैत्यों को, असुर को गए। तो उसमें से आने वाली एक ये भी है कामधेनु माता, जिनके पास जिनकी दर्शन मात्र ही इंसान का किस्मत बदल जाता है। अभी कलयुग में इनकी दर्शन तो हमें पॉसिबल नहीं होता है, तो दूध देने वाली कोई भी गाय का इस दिन हम पूजा करते हैं और उनके बछड़े की पूजा किया जाता है। संतान की लंबी आयु और उनके जो आ, उनके भलाई के लिए, उनके भविष्य के लिए हम इस दिन पूजा करते हैं, व्रत रखते हैं। तो दोस्तों अगर इस दिन आप व्रत नहीं भी रख पाते हो, अगर व्रत करते हो नियम अनुसार तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं भी रख सकते हो तो कोई ना कोई गाय को ज़रूर खिलाए, <clears throat> गाय को दान कीजिए, गाय को वस्त्र दान कीजिए, क्योंकि अभी थोड़े दिन में जो है ठंडा आने वाला है। ठंडे में गाय को जब आप कोई भी जो आपका गौशाला रहेगा सामने सामने, या तो कोई भी आपका अड़ोस पड़ोस में कहीं किसी और की गाय रहेंगे, उनका भी आप पूजा कर सकते हो। उनका उनका तिलक कीजिए, उनको चारा, उनको खाना खिलाइए।
वस्त्र दान कीजिए, ताकि वस्त्र दान करने से कि गाय ठंडे से बच सकती है। गाय हमको माता स्वरूप हम देखते हैं तो उनका भी थोड़ा हमें ख्याल रखना चाहिए। और जैसे भगवान जी का हम दर्शन तो कलयुग में हमारे दर्शन तो अगर किसी को होता है तो उनके ऊपर असीम कृपा है भगवान जी का। तो हम क्या करते हैं, उनकी मूर्ति, उनकी जो विग्रह है वो स्थापन करते हैं और वो उनको उन हमारे भाव ऐसे हम बनाते हैं कि उनके अंदर, उन मूर्तियों के अंदर, उन विग्रहों के अंदर हम उनको देखने की कोशिश करते हैं और वहाँ से फिर हम हमारे जो भाव है, हमारी जो भक्ति है उस विग्रह के देख के हमारे अंदर आते हैं। तो ऐसे ही जो प्रतीक माना जाता है, जो सिंबल होते हैं भगवान के, जो सिंबल प्रतीक क्या है, उनकी विग्रह। ऐसे ही कामधेनु माँ, ये गौ माता का जो सिंबल है वो इस तरह से ब्रास का या कोई कोई मार्बल का भी रखते हैं। मुझे खास करके ब्रास की चीज़ें बहुत पसंद है, तो मैं मेरे ज़्यादा से ज़्यादा जो भी मैं लेती हूँ तो मैं ब्रास का ही लेती हूँ। मार्बल की मूर्तियाँ बहुत सुंदर होती है, बहुत ही प्यारी होती है, पर मुझे थोड़ा सा ब्रास ज़्यादा पसंद है तो मैं ब्रास का लेती हूँ। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है एक प्रतीक के हिसाब से आप इनको रख सकते हैं और दिवाली में Govasta Dwadashi के दिन इनकी प्रतिष्ठा कर सकते हैं। प्रतिष्ठा करके इनको अपनी गोपाल जी के साथ, अपनी कान्हा के साथ रख सकते हैं। सुबह उठ के इनकी दर्शन बहुत अच्छा माना जाता है। सबसे पहले अगर आपके गौ दर्शन हो जाता है तो वो दिन अच्छा रहता है। माता कामधेनु माता रूप में इनकी पूजा होता है। अगर दिल से इनकी पूजा किया जाए तो धन धान्य का कमी कभी नहीं होती है। इनके आशीर्वाद मिल जाए तो इंसान की ज़िंदगी बहुत ही प्यारे, बहुत ही प्यार से, बहुत ही स्मूथली, बहुत ही अच्छे से कट जाते हैं। तो दोस्तों ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी आपके लिए और मैंने शेयर किया कि मैंने गौ गौ माता लेके आई हूँ और मैंने कब इनका स्थापन करूँगी, कैसे करूँगी और ज़रूर उस दिन का दर्शन करवाऊँगी मैं। एक्चुअली मेरी दिवाली जो है शुरू होती है Govasta Dwadashi के दिन, यानी कि 12 तारीख को नवंबर में, और इस साल जो है 2020 में 12 तारीख को आ रहा है Govasta Dwadashi, तो उसी दिन से मैं इनका प्रतिष्ठा करूँगी, उसी दिन से दिवाली भी शुरू होगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, बाय बाय, टाटा दोस्तों, राधे राधे।